Hello everyone, welcome all. मैं ca sachin gupta आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन के लिए यहां पर आया हूं। आप देखिएगा आज फिफ्टींथ ऑफ जून 2020 icai ने एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करी है। ये आप icai की वेबसाइट पे देख सकते हैं। उसका एक एक्सट्रैक्ट मेरे सामने है। देखिए, अ, बहुत सारे डाउट चल रहे थे कि जो एग्जाम अब ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई 2020 से होना है वो एग्जाम कंडक्ट हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे, क्योंकि बच्चों के मन में बहुत सारे डाउट हैं कोविड नाइनटीन के चलते, जो एक बहुत बड़ी समस्या सभी के लिए बनती जा रही है। एग्जामिनेशन सेंटर्स घर से दूर हैं, बच्चा समझता है कि मैं वहां तक कैसे जाऊंगा, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी अवेलेबल नहीं होगी, क्या वहां पे सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म फॉलो होंगे नहीं होंगे। इन सब के चलते कुछ बच्चे डरे हुए हैं, वो चाह रहे हैं हम एग्जाम ना लिखें या इंस्टीट्यूट एग्जाम कैंसिल कर दें। तो इन सब के ऊपर एक अटमोस्ट क्लैरिफिकेशन आया है जो इंस्टीट्यूट ने आज लिखा है। वो ये कहते हैं कि अगर कोई भी बच्चा एक एग्जाम लिखने को तैयार है तो हम एग्जाम को कैंसिल नहीं करेंगे, क्योंकि ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनका एक ग्रुप बचा है या जिनके एक दो पेपर हैं और जो बहुत सेफ सुरक्षित इलाकों में रहते हैं, उनके घर के आसपास सेंटर हैं और वो वहां जाके एग्जाम लिखने में इंटरेस्टेड हैं। तो उन लोगों को भी ध्यान में रखते हुए इंस्टीट्यूट ने एक अनाउंसमेंट जारी करी है और उसके अंदर ये लिखा है, जो बच्चे इस कोविड नाइनटीन के चलते इस बार जुलाई में एग्जाम नहीं लिखना चाहते या जिनकी थोड़ी तबीयत खराब है, जो रिस्क नहीं लेना चाहते, वो लोग अब सीधा नवंबर में एग्जाम लिख सकते हैं। इसके लिए उन लोगों को स्टे आउट यानी कि एक एप्लीकेशन फॉर्म भरना पड़ेगा जो icai 17 जून यानी कि वेडनेसडे को सुबह 11 बजे अपनी साइट पे डालेगी और वो सैटरडे तक यानी कि 20 जून तक रात 12 बजे तक उसको भर सकते हैं। एक बार आपने फॉर्म भर दिया फिर आप उसको रिवर्स नहीं कर सकते हैं। उस फॉर्म में दो खास बातें हैं। अगर आप स्टे आउट फॉर्म भरते हैं तो आपने जितनी भी एग्जामिनेशन फीस दी है वो आपके नवंबर एग्जामिनेशन में एडजस्ट हो जाएगी और ये अटेम्प्ट आपका काउंट नहीं किया जाएगा। अब एक डाउट आता है, बच्चा कहता है सर मैंने जुलाई में एक ग्रुप भरा था बट मैं चाहता हूं कि मैं एग्जाम जुलाई में ना देते हुए नवंबर में दूं, क्या मेरे को एग्जामिनेशन फॉर्म दोबारा भरना पड़ेगा? यस, जो नवंबर के एग्जामिनेशन फॉर्म होंगे उनकी जो डेट होगी आपको वो फॉर्म दोबारा भरना पड़ेगा। बच्चा पूछता है सर मैंने जुलाई में एक ग्रुप के लिए अप्लाई किया था, नवंबर में क्या मैं दोनों दे सकता हूं? यस, वो एग्जामिनेशन फॉर्म दोबारा से भरे जाएंगे, उसमें आप दोनों ग्रुप्स भी ऑप्ट कर सकते हैं अगर आपने अभी एक ग्रुप ऑप्ट किया है। और जितनी भी आपकी एक ग्रुप की फीस है वो टोटली उस टाइम जो भी फीस होगी उसमें एडजस्ट होकर डिफरेंशियल आपको पे ऑफ करना पड़ेगा। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो चाहते हैं कि हम अभी जुलाई में एग्जाम लिखें, लेकिन अब हम अपने हॉस्टल से अपने घर होम टाउन आ गए हैं या अपने किसी रिलेटिव के पास आ गए हैं, हमारा शहर बदल गया है, अब हम एग्जाम कैसे लिखेंगे? उनका भी समाधान है।
हम लोग 17 जून से देखेंगे इंस्टीट्यूट की साइट पर एक फॉर्म आएगा जिसमें आप सेंटर चेंज का ऑप्शन ऑप्ट कर सकते हैं और उस ऑप्शन के तहत अगर आप चाहें तो अपना सेंटर बदल सकते हैं, वो नया सेंटर आपको एप्लीकेबल होगा। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आपने एक ग्रुप पहले भरा है तो आप इस जुलाई में दो ग्रुप्स का चेंज नहीं करा सकते हैं, ये सिर्फ सेंटर चेंज एप्लीकेबल होगा। साथ में इंस्टीट्यूट ने कहा आईपीसीसी का लास्ट अटेम्प्ट हमने मई 2020 में रखा था, लेकिन अब हम उसको एक्सटेंड कर रहे हैं, उसको हम नवंबर 2020 तक लेके जा रहे हैं। और जो बच्चे एग्जाम लिखना चाहते हैं जुलाई में, वो किसी भी तरह से डरिएगा नहीं, क्योंकि इंस्टीट्यूट पूरी गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग एग्जाम कंडक्ट करेगा, चाहे वो थर्मल स्क्रीनिंग, थर्मल स्क्रीनिंग हो या हैंड सैनिटाइजेशन हो या सोशल डिस्टेंसिंग हो, सारे नॉर्म्स को फॉलो करते हुए उन एग्जाम को कंडक्ट किया जाएगा। और अल्टीमेटली उन्होंने एक लाइन साथ में लिख दी है, इस सिचुएशन को दोबारा से रिव्यू किया जाएगा जुलाई फर्स्ट वीक में, जो उस टाइम की सिचुएशन होगी और गवर्नमेंट की गाइडलाइंस होगी उनको देखते हुए। ऐसा हो सकता है कि एक या दो सेंटर उस समय कंटेनमेंट जोन के अंदर आ जाएं, तो उनके जो एग्जामिनेशन होंगे उनको हम ऑटोमेटिकली डेफर कर देंगे नवंबर के लिए और रेस्ट ऑफ द सेंटर के एग्जामिनेशन कंडक्ट किए जाएंगे as per proper government guidelines. तो एक तरह से जो ऑप्ट आउट करना चाहते हैं उनके लिए तीन दिन का टाइम है, और जो ऑप्ट आउट नहीं करना चाहते वो मान के चलिए एग्जामिनेशन कंडक्ट होगा, बट इसका रिव्यू एक बारी जुलाई फर्स्ट वीक में दोबारा किया जाएगा as per situation and the recent government guidelines उस समय की क्या रहती है। तो आई होप अब सभी बच्चों को क्लियर हो गया होगा उनको क्या करना है। हम ये चाहेंगे कि आप बिल्कुल घर के अंदर रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कीजिए और बेहतरीन ढंग से आप एग्जाम की तैयारी कीजिए। Thank you very much all of you. Bye bye, see you.